तो आज हम बनाने वाले हैं Bakra Eid स्पेशल बहुत ही बेहतरीन से gosht ke Achar ki recipe, वो भी पूरे पाँच kilo का अचार। परफेक्ट मेजरमेंट के साथ में परफेक्ट आज हम रेसिपी आपको देंगे। और ये अचार कम से कम दो से तीन महीने तक हम इसे स्टोर कर सकते हैं। इस तरीके से हम ये अचार बनाकर रेडी करेंगे। बहुत ही जायकेदार लगता है और बहुत ही लजीज बनकर रेडी होता है। जब भी आप इस अचार की बरनी खोलेंगे ना तो पूरा किचन आपका महक उठेगा। अस्सलाम वालेकुम जी, best cook with ahid में आपका स्वागत है। अगर आपको हमारी नई रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो गोश्त है वो ले लेंगे, उसे हमने साफ़ कर लिया और उसके बोनलेस पीसेस लेना है हमें, एकदम सॉफ्ट वाले जो पीसेस आते हैं ना लेंगे। और हमने यहाँ पर पाँच kilo gosht लिया है। पाँच kilo gosht Ka Achar आज हम आपको बताएंगे। अगर आपको दस किलो का बनाना है तो इसकी क्वांटिटी आप डबल कर दें सारे मसालों की। इसमें एक कप विनेगर डालेंगे और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। लगभग हमने यहाँ पे टू टेबल स्पून नमक डाला है। वन टीस्पून भर के हल्दी हम इसमें डालेंगे। थ्री टेबल स्पून भर के ताज़ा कूटा हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। या तो कूटा हुआ लेंगे या तो पीसा हुआ लेंगे, लेकिन मेक श्योर आप ताज़ा ही लें। और इन सारी चीज़ों को हाथों से मिक्स करेंगे क्योंकि ये गोश्त थोड़ा ज़्यादा है ना, तो हमें हाथों से ही मिक्स करना पड़ेगा, स्पैचुला से मिक्स नहीं होगा क्योंकि बोटियों को कहीं पर जो मसाला है अदरक लहसुन का पेस्ट कहीं पर लगेगा और कहीं पर नहीं लगेगा। तो अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसे एक से दो घंटे के लिए ढक के रख देंगे ताकि अच्छी तरीके से मैरिनेट हो जाए। तो देखिए गाइस, यहाँ पर एक से दो घंटा हो चुका था और ये अच्छी तरीके से मैरिनेट हो चुका था। अब हम इसे क्या करेंगे, इसमें सारा पानी निचोड़ लेंगे इस तरीके से हाथों में डालकर गोश्त को अच्छे से पानी इसमें से, मतलब कि इसका पानी निथार लेंगे और एक दूसरे बर्तन में हम इसे रखते जाएंगे। इस तरीके से आराम आराम से हमें थोड़े थोड़े गोश्त को निचोड़ना है अपने हाथों से और एक दूसरे बर्तन में रखना। और ये जो इसका पानी है, ये जो वाटर है, ये बिल्कुल भी हमें फेंकना नहीं है, इसे झाँक कर हम रख देंगे। हम बताएंगे आपको कि आगे इस पानी का क्या करना है। तो अब इसे झाँक कर हम रख देंगे ताकि मच्छर मक्खियाँ ना लगे। अब यहाँ पर एक बड़ा सा भगोना लेंगे, इसमें वन के जी ऑयल लेंगे। तो हमें वन के जी ऑयल में से एक कप ऑयल निकाल के रखना है। हम आगे हम बताएंगे क्या करना है। इसमें से कुछ गरम मसाले डालेंगे, जैसे कलमी हो गई, इसमें वन टीस्पून या हाफ़ टी स्पून काली मिर्च हो गई, हाफ़ टी स्पून लौंग हो गया, दो से तीन तेज पत्ता हो गए, टू टेबल स्पून भरकर साबुत ज़ीरा हो गया। और कलमी के जो है तो ये दो से तीन बड़ी स्टिक होती है ना वो। और यहाँ पे टू टेबल स्पून भर के कलौंजी, ये डालना टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो आप इस डाल सकते हो, वरना स्किप भी कर सकते हो। कलौंजी को थोड़ा कम भी कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को थोड़ा चटकने देंगे, यानी अच्छी तरीके से इसको लाल होने देंगे ताकि जो ज़ीरे वगैरह की एकदम अच्छी खुशबू इसमें आ सके। अब जो हमने गोश्त को नि-, निचोड़ कर रखा है ना, तो वो हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालेंगे। थोड़ा-थोड़ा हमें करके डालना है, एकदम नहीं डालना ताकि इसमें जो ऑयल है उसके छींटे ना उड़े। और फिर इसे अच्छी तरीके से नीचे ऊपर नीचे ऊपर कर देंगे ताकि जो भी इसमें हमने गरम मसाले डाले हैं तो आ, मतलब गोश्त में इसका जो फ्लेवर है अच्छी तरीके से आ जाए।
अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद में हम इसे ढक्कन से ढक देंगे और फुल फ्लेम पर पकने देंगे। फ्लेम अभी हमें बिल्कुल भी कम नहीं करना। अब जब तक ये गोश्त पकता है तब तक हम इसके मसाले बना लेंगे। तो हम गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक पैन रखेंगे, वन टीस्पून भर के काली मिर्च लेंगे, हाफ टी स्पून भर कर इसमें हम लौंग लेंगे और सिनेमन स्टिक लेंगे तीन से चार, एक कप भरकर हम धनिया लेंगे। हमने किस कप से धनिया डाला है वो भी हम आपको आगे बताएंगे। इस इस कप से हम एक कप भर कर धनिया लेंगे और आधा कप भर के इस तरीके की राई डाल लेंगे। अगर आपके पास में ये अवेलेबल ना हो तो साबुत राई भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। वन टीस्पून भर कर मेथी लेंगे, मेथी बिल्कुल भी ज़्यादा ना लें वरना कड़वी हो जाएंगे। टू टेबल स्पून भर कर हम इसमें ज़ीरा लेंगे, लगभग हाफ कप जितना। और अगर धनिया हम ग्राम से गिनेंगे ना तो ये है तो पचास ग्राम धनिया है। और आप वन टेबल स्पून भरकर कलौंजी लेंगे। कलौंजी डालना ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डाल भी सकते हैं वरना स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे हल्की आंच पर रोस्ट करेंगे, एकदम हमें हल्की आंच पर करना है ताकि इसमें कुछ जो बारीक बारीक मसाले हो तो जले ना। बस थोड़ा सा हमें इसे रोस्ट करना है। इसमें सिर्फ जैसी खुशबू आना शुरू हो जाए तब हमें जो है गैस को एकदम से बंद करना है ताकि ये एकदम क्रंची हो जाए, ताकि इसे पीसने में मुश्किल ना आए, इसीलिए हमें करना है। तो हम इसे रोस्ट करके रख देंगे। अब यहाँ पर हम गोश्त में क्या हाल है देखेंगे। तो देखिएगा इस यहाँ पर जो गोश्त में जितना भी पानी था वो सूख चुका था और पचास से साठ मिनट हो चुके थे। पचास से साठ मिनट से ये गोश्त जो है भगोने में पक रहा था। हम आपको बताएंगे कि इसकी जो बोटियाँ हैं वो गली है या कि नहीं। पहले मिक्स कर लेंगे अच्छे। और इसमें देखिएगा इस ऑयल जो है वो पूरा सेपरेट हो चुका है, यानी हमने लग रहा है कि अब इसे हम फ्राई करेंगे ऑयल में। इसमें जो भी ऑयल है ना बचा हुआ, इसमें हम अच्छे से धीमी आंच पर फ्राई करेंगे। तो हम एक बोटी आपको तोड़कर बताएंगे कि ये कितनी अच्छी तरीके से बिना गलाए हुए सॉफ्ट हो चुकी है। थोड़ी गर्म है तो निकालने में बताने में थोड़ी परेशानी हो रही। तो देखिएगा इसे बोटी है तो अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसे दस से पंद्रह मिनट हम फुल फ्लेम पर वहीं पर गैस के पास खड़े रह के इसे इस झारे से नीचे ऊपर करेंगे ताकि जो बोटियाँ हैं तो अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए। तो हमें बो, बोटियों को जो गोल्डन ब्राउन करना है। तब जब तक ये फ्राई होती है तब तक कि हम क्या करेंगे, जो हमने गोश्त का बचा हुआ पानी है ना तो उसमें से हमने आधा पानी अलग रख दिया और आधे पानी में जो हमने पीस कर मसाला रखा है ना दरदरा वो डालेंगे। और हाफ टी हाफ कप भरकर इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून भर के सिट्रिक एसिड डालेंगे जो नींबू सत होता है ना वो, और टू टेबल स्पून भर के राई दाल डालेंगे। आप साबुत राई भी डाल सकते हो। और अगर आपके पास में नींबू सत ना हो ना तो पंद्रह से बीस नींबू का रस लगेगा हमें। नींबू हमें इसमें ज़्यादा लगते हैं इसलिए सिट्रिक एसिड आप यूज़ करें, क्योंकि सिट्रिक एसिड हर किसी के पास में अवेलेबल होता है। अब इसमें हम क्या करेंगे, एक कप भर के हमने ऑयल निकाल के रखा था। हमने कहा था ना वन के जी ऑयल लगेगा, तो उसमें से हमने एक कप ऑयल निकाल के रखा था। इस टाइम पे इसमें ऑयल भी डालेंगे और इसे अच्छे तरीके से मिक्स करके साइड में रख देंगे, क्योंकि हम जब भी गोश्त में ये डालें तो ये मसाले जले ना। और इसका आधा पानी हमने साइड में रख दिया था। अब इसमें कुछ लहसुन की कलियां डालेंगे, ये भी डालना ऑप्शनल है, लेकिन इसमें जो gosht ke Achar में टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है इसका, तो हम ये डालेंगे। अब देखिएगा इस यहाँ पे गोश्त जो है कितनी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है और इसमें जो देखो ऑयल कितनी अच्छी तरीके से नीचे टप टप गिर रहा है। तो इस कंसिस्टेंसी के मतलब इतना पके तब तक हमें पकाना और गोश्त को इस तरीके से ब्राउन होना चाहिए ताकि जो गोश्त की बोटी अच्छी तरीके से गल भी जाए और टेस्ट भी आ जाए। इस टाइम पर अब हम क्या करेंगे, जो हमने मसाला बना कर रखा है ना, जिसमें ऑयल वगैरह डाल के रखा है, तो ये अब हम इसमें डालेंगे और अच्छे तरीके से अब इसे मिक्स करेंगे। पहले मिक्स कर लेंगे और गैस का जो फ्लेम है ये स्लो पर ही रखेंगे, बिल्कुल भी हमें फुल फ्लेम पर नहीं रखना, क्योंकि है ना हम फुल फ्लेम पर रखेंगे तो जो ये गोश्त नीचे से जल जाए। अगर ये नीचे से जल गए ना, इसका पूरा gosht ke Achar का जायका बिगड़ जाएगा। तो अब मसाला डालने के बाद में हम क्या करेंगे, अच्छी तरीके से इसे नीचे ऊपर करेंगे ताकि सारे मसाले एक दूसरे में लग जाए। बहुत ही अच्छे तरीके से हमें इसे मिक्स करना है ताकि इन बोटियों में सारा मसाला लग जाए। यकीन मानिएगा इसे इतना टेस्टी बनकर रेडी होता है। और हम तो आपको दो महीने कह रहे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा दिन ये चलता है। इस टाइम पे हम क्या करेंगे, इसे चख लेंगे ताकि इसमें अगर नमक मिर्च थोड़ा कम ज़्यादा हो तो हम इसमें इस टाइम पे मिक्स कर सकें। अब जो बचा हुआ गोश्त का पानी था ना, वो हम फिर से इसमें डाल देंगे और डालने के बाद में फिर से नीचे ऊपर करेंगे ताकि जो बिल्कुल नीचे से चिपके भी ना और ख़राब भी ना हो। और अब हम इसे क्या करेंगे, स्लो फ्लेम कर देंगे और स्लो फ्लेम पर इसे पकने देंगे। अब इसमें हम क्या करेंगे, खुशबू के लिए थोड़ा सा कड़ी पत्ता लेंगे। कड़ी पत्ता डालना ज़रूरी है क्योंकि कड़ी पत्ते से ना तो इसका टेस्ट बहुत बहुत ही अच्छा आता है। इसमें दो से तीन तेज पत्ते डालेंगे और फिर से इसे हम अब नीचे ऊपर करेंगे। बस इसका यहीं पर काम ये है कि थोड़ा सा इसे मिक्स करते रहना, नीचे ऊपर करते रहना। देखिए गाइस इसमें कितना ज़्यादा ऑयल रिलीज़ कर दिया और ऑयल सेपरेट हो रहा है। तो इस टाइम पे ये निशानी है कि जो अचार है अच्छी तरीके से बन चुका है। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा ऑयल चाहिए तो आप इसमें ऑयल फिर से गर्म करके मिला सकते हैं, लेकिन हमें gosht ke Achar में ज़्यादा ऑयल पसंद नहीं है। तो देखिएगा इस यहाँ पर कितनी अच्छी तरीके से ये gosht Ka Achar पक चुका है। अब इसे हम ढककर ठंडा होने देंगे। तो ठंडा होने के बाद फाइनल लुक देखिएगा इस gosht ke Achar का, कितना अच्छा और कितना बेहतरीन बनकर रेडी हुआ। और इतनी अच्छी इसकी बोटियाँ गली हुई ना, हमें इसे बॉईल करने की ज़रूरत ना ज़्यादा ताम झाम करने की ज़रूरत। जितना अच्छा ये देखने में है उससे कई ज़्यादा इसका जायका अच्छा है। जहाँ पर आप एक रोटी खाते होंगे वहाँ पर दो रोटियाँ खाना पसंद करेंगे। तो I hope guys आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। साइड में जो बेल बटन आता है ना उसको ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो वॉच करने के लिए शुक्रिया गाइस। अल्लाह हाफिज़।